मैं हूं डी जस्सल और आप देख रहे हैं डीजे टीवी स्मार्ट। तो आज हम बात चर्चा करेंगे shanivaar का vaar, जो कि सात जनवरी को कल प्रसारित किया सल, salman khan साहब के द्वारा। तो आज उसकी चर्चा करते हैं। इसमें salman khan जी ने फैमिली मेम्बर्स को भी बुलाया, जो हमारे हाउसमेट्स के फैमिली मेम्बर्स आए हुए हैं, उनसे मुलाकात करवाई गई, जिसमें से टीना की माँ, शालीन की माँ, शिव ठाकरे की माँ और एमसी स्टैन की माँ, ये चार लेडीज़ आ रही हैं। और उधर सुंबुल के एक रिलेटिव्स आ रहे हैं, निर्मत के पापा आ रहे हैं, अर्चना के भाई जी आ रहे हैं और श्रीजीता के एक फाइनेंसर आ रहे हैं। तो ये आठ मेंबर्स हाउसमेट्स के इसी हफ्ते बिग बॉस के घर में जाने वाले हैं। निश्चित रूप से जब वो घर में जाएंगे तो रोना धोना होगा। उस रोने धोने के ऊपर भी हम एक एपिसोड बना के आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले आज हम चर्चा करते हैं, कल का जो एपिसोड है उसको रिव्यू करते हैं। तो सबसे पहले जो ट्रेंड चल रहा है ट्विटर हैंडल पे, उसको मैं आपको बता दूंगा। जनता की जान Priyanka, ये 1.11 मिलियन के साथ में ट्रेंड कर रही हैं। मास्टरमाइंड अर्चना गौतम, ये 135,000 के साथ में ट्रेंड कर रही हैं। नेशन लव्स सुंबुल, ये 1.18 मिलियन के साथ में ट्रेंड कर रही हैं। गॉड प्लेयर शिव ठाकरे, ये 1.46 मिलियन के साथ में प्ले कर रहे हैं। यानी अभी तक जो हमने देखा है तो ये कुछ चेहरे निकल के आ रहे हैं जिनको जनता ने पसंद किया है। shanivaar का vaar के अंदर मैंने जब शुक्रवार का एपिसोड रिव्यू किया था तब मैंने बताया था कि टीना और शालीन के बारे में वो एपिसोड चला गया। इस shanivaar के एपिसोड के अंदर अर्चना और एमसी स्टैन के जो फोर लैंग्वेज वो यूज़ किए उन्होंने, उसको लेके उन्होंने खूब बात की और अर्चना को बहुत समझाने की कोशिश की, लेकिन अर्चना एक एटीट्यूड लेके चले जा रही थी, बोले जा रही थी, बार बार बोले जा रही थी। तो salman khan को बहुत गुस्सा आया। उन्होंने कहा ठीक है, आपका यही एटीट्यूड है तो मैं घर का दरवाज़ा खोलता हूँ, आप चले जाइए। बोले ठीक है जी, मैं अब आगे से नहीं बोलूँगी। लेकिन अर्चना ऐसे कहती हैं, लेकिन एक दिन निकलता नहीं है, उसके बाद वो फिर अपना वही उनका रंग रूप सामने आ जाता है, उससे बिना वे रह नहीं सकती है। लेकिन दोनों को salman khan ने अपने तरीके से समझा के ये बताने की कोशिश की कि आपकी जो जनता है वो इस चीज़ को पसंद नहीं करती है, कृपा करके आप ऐसा ना करें। तो दोनों को ये बात समझ में आई, उन्होंने रियलाइज़ भी किया और अब ऐसा लगता है शायद इस तरह की भाषा को इस्तेमाल नहीं करेंगे। उन्होंने यहाँ तक कहा कि आप जो लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं उसको हम बीप करके दिखाते हैं, हम बता भी नहीं सकते कि जनता में क्या बात जाती है आपकी। तो अभी उसके बाद में देखते हैं क्या होता है।
इसके बाद में इस एपिसोड के अंदर भी इविक्शन नहीं हुआ। हम सोचते रहते कि इविक्शन होगा इविक्शन होगा इविक्शन होगा, लेकिन कुछ नहीं हुआ। सात जो नॉमिनेटेड थे इसके लिए इविक्शन होने के लिए, जिसमें आप साजिद खान थे, श्रीजीता थी, सुम्बुल थी, शालीन थी और आपका टीना थी, सौंदर्या थी, और भी कई मेंबर थे जो इसके अंदर आ रहे थे। लेकिन जो उन्होंने बताया हमको, अर्चना भी थी, सौंदर्या थी, टीना थी, शालीन थे, साजिद खान थे, सुम्बुल थी, श्रीजीता थी। तो ये सात हाउसमेट्स थे जो नॉमिनेटेड थे। salman khan ने चार सौ को कहा कि आप तो बॉटम में चले गए हो। जो साजिद खान को लेके हम लोग देखते आ रहे, टेंट देखते आ रहे थे, बोटिंग टेंट देख रहे थे, हमें लग रहा था कि वो निकलने वाले हैं, बहुत नीचे आ रहे हैं, लेकिन उसको विराम लगा दिया उन्होंने। salman khan ने कहा कि जी बॉटम फोर के अंदर हैं सौंदर्या हैं, टीना है, शालीन है और एक मेंबर और बताया उन्होंने, बॉटम फोर में थे अर्चना। तो ये चार मेंबर आने वाले हैं। तो हम मुझे सारा एपिसोड बहुत बढ़िया लगा। salman khan ने बिल्कुल एकदम रियल किया, कोई इसके अंदर बाहर से मेंबर बुला के इन्होंने गाना दुगड़ बकड़ कुछ नहीं किया। लेकिन ये जो इन्होंने साजिद खान को बचाने की कोशिश की है, तो साजिद खान के लिए न जाने सोशल मीडिया में क्या क्या बातें चली जाती हैं कि वो कहते हैं बिग बॉस के ये जवाई हैं। लेकिन मैंने एक चीज़ तो नोट की है कि इस सीज़न के अंदर आप लोग सभी किसी ना किसी के सपोर्टर हैं, तो लेकिन क्योंकि मुझे यहाँ रिव्यू करना है तो मुझे जो मुझे लगता है वो मुझे बोलना ही पड़ेगा। तीन मेंबर कम से कम ऐसे हैं, एक तो शालीन, साजिद खान, अर्चना और थोड़ी थोड़ी Priyanka भी। ये कहीं ना कहीं बिग बॉस से भी अपने आप को ऊपर समझते हैं। ये मुझे अभी भी समझ नहीं आता कि आप किसी के घर में गए हैं तो आप उसकी बात तो सुनेंगे ना। लेकिन साजिद खान को फिर बचाया गया है, साजिद खान को बॉटम फोर में लाए नहीं है ये। तो कहीं ना कहीं जो लोगों का जो गुस्सा था उसको अब क्या किया है बिग बॉस ने, बिग बॉस जाने, लेकिन ये लगता है कहीं ना कहीं ये गलत हो रहा है। इसके बाद में ये तो बात हुई अर्चना और एमसी स्टैन को लेके झगड़े की बात हुई। इसके बाद जो मेंबर आए हैं, मेंबर कौन कौन आए हैं मैंने बता दिया आपको। अब मेंबरों के अंदर जाने के बाद में कैसे लड़ाई होगी वो देखी जाएगी। लेकिन salman khan के सेट के ऊपर ही टीना की माँ और शालीन की माँ का आपस में आर्गूमेंट हुआ। इसके साथ साथ निमृत के पापा ने भी निमृत के लिए कहा कि उसको जो Priyanka के सपोर्टर हैं वो उसको टारगेट कर रहे हैं। अब आगे देखते हैं क्या होता है, कैसे निकलता है, क्या निकल के आएगा, ये तो वक्त ही बताएगा।
एक बहुत बड़ी बात जो हमारे को बहुत अच्छी लगी, Priyanka को बहुत समय बाद salman khan ने अप्रिशिएट किया, न केवल अप्रिशिएट किया, उन्होंने एक बात और कही कि Priyanka you are the heroine material. तो Priyanka बहुत खुश हुई, होना भी चाहिए। अब इतना बड़ा कोई स्टार आपको पूरे वर्ल्ड के नेशन पे जो चैनल जाता है कलर टीवी आपका, तो उसमें आपको बताया जाता है कि आप हीरोइन का, लेकिन उन्होंने साथ साथ में वार्न भी किया उनको, Priyanka को, Priyanka आप हीरोइन हैं और heroine materials हैं, आप बहुत आगे जा सकती हैं, लेकिन आप टें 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 जब करती रहती हैं तो उसमें सुधारिए। होता ये है कि हम लोगों का Bigg Boss का फॉर्मेट ही ऐसा है कि आप उसमें आपको रियल रहना पड़ेगा। आप कितने भी डिप्लोमेटिक हों, वहाँ डिप्लोमेटिक हो नहीं सकते आप, आपको सामने आपकी सच्चाई आएगी आएगी। Priyanka का एक नेचर है, वो बोलती है, उससे रुका नहीं जाता। अर्चना का एक नेचर है, हर एक में टांग फंसाएगी फंसाएगी, उसका नेचर है। यहाँ तक मैं समझता हूँ शिव ठाकरे उभर के आ रहे हैं। शिव ठाकरे बहुत ही अच्छा खिलाड़ी है, बहुत ही नपी तुली लैंग्वेज इस्तेमाल करता है और धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। सुंबुल का को भी फन किया गया, salman khan ने सुंबुल से कहा कि आप सोती रहती हो तो कैसे काम चलेगा। अर्चना के लिए सभी लोगों से पूछा गया, अर्चना को सभी लोगों ने हाउस, सभी हाउसमेट ने कहा कि ये सच्ची है लेकिन इसकी जवान कड़वी है। अब अर्चना को ये बार बार बताया जा रहा है कि आप अपनी सच्ची और सटीक बात बोलती हैं तो उस बात पे रहिए ना, आप क्यों नहीं रहती उस पर? आप उस बात पे रहे तो मेरा आज भी मानना है कि अर्चना आगे जा सकती है, टॉप फाइव में भी जा सकती है। तो हम लोग इस रिव्यू के साथ साथ में मेरा ये मानना है कि Bigg Boss की जो टीआरपी ने झंडे गाड़ रखे हैं, अभी तक के जितने सीजन है मैंने सबको क्लोज वॉच, वॉच किया है। सीजन तेरह के बाद में सीजन सोलह ऐसा है जिसने उसकी टीआरपी को तोड़ दिया है और आगे निकल गया है बहुत ज़्यादा। तो अब हम मेरी नज़रों में जो है वो मैं बताऊं कि Priyanka, सुंबुल, निर्मित, शिव और अब्दू, ये पांच कंटेंडर जो हैं मुझे लगता है ये टॉप फाइव में होने वाले हैं। फिर भी आप और हम बैठ के इसको रियल कर सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में लिखिए कि कौन टॉप होना चाहिए, तो वो जो टॉप निकल के आएगा और लास्ट फाइनल में जो फरवरी के अंदर रिजल्ट निकलेगा, हम देखते हैं कहाँ तक मिलता है, क्या कहीं गलती तो नहीं होती है। तो आप और हम किसी ना किसी के फ़ैन हैं। पर्सनली मैं सबसे सब सबका फ़ैन हूँ, सब अच्छे लगते हैं मेरे को, लेकिन हम लोग कहीं ना कहीं किसी एक कैंडिडेट से जुड़े होते हैं, वो ही हमें अच्छा लगता है, हम उसके लिए कुछ बोलते हैं और उसके विपरीत जाता है तो आप मेरी भी क्रिटिसाइज़ कर सकते हैं, लेकिन ये मेरा एक मानना है, आपकी व्यूज़ अलग हो सकते हैं। तो मैंने इस एपिसोड के अंदर कल का जो एपिसोड था लगभग डेढ़ घंटे का, उसको मैंने कवर करने की कोशिश की है चंद मिनटों में। और हो सकता है कुछ टॉपिक मेरे से छूट गए हों, फिर भी आप और क्या चाहते हैं इसके अंदर आप नीचे कमेंट में लिखते रहिए, मेरे को बताते रहिए। और अच्छा लगे तो आप इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें प्लीज़। धन्यवाद। क्योंकि ये डीजे टीवी स्मार्ट है, ये स्मार्ट इसीलिए है कि इसमें आपको सच्चाई दिखाई जाती है, इधर उधर की कोई बातें नहीं है, रियल टीवी है ये, आपको रियल बात की जाती है। धन्यवाद।